है अज़ी है कि अज़ी मिद्ध प्रेंच सीख रहे हैं आप मेरे यानिक प्रियांचु शर्मा के साथ www.mybhashah.com हम पहले के लिए अपने कुछ वीडियो के लिदर काफी कुछ वीडियो के लिख कर चुके हैं आज उसी को कंटिनिल करते हुए मैं कुछ गुछ गुषिनशिप के वर्ट आपके सामने लेने जा रहा हूँ मान के चलिए कि French लोग भी relationships के अंदर काफी interested होते हैं कौन आपके अंकल रहते हैं, कौन चाचागी है, कौन मामाटी है, etc, etc इन सब्सक्राइब को वो भी जाने में काफी interested रहते हैं French लोगे साथ पर कभी अपने family का photographic album निकाल के बैट जाएंगे तो वो काफी interested होते हैं, जाने के अंदर की कौन relationship किसे कहता है तो आएए कुछ mores just says करते हैं तो बेकिनित, अलब वर्ड है, le fees masculine feminine आपको घ्राम होगा है, कि जिस भी वर्ड के साथ में हूँ le लगा रही है, वो masculine है जिस भी वर्ड के साथ हम लाल लगा रहे हैं, वो feminine है genders को हर वक्याप के साथ में, साथ में याद रखते जाएं क्योंकि आगी जाके हम देखेंगे कि grammar के complete concepts और पूरी language का structure completely gender पर देखोता है French में so live fees, यहाँ पर exception देखेंगे, एसको प्रणॉंस कर रहे हैं पर हम L को silent रख रहे हैं le fees means son, बेटा but la fille means daughter, यानी की बेटी और girl, यानी लड़की दोन के लिए common word है जबकि fees वारे word के अंदर सिर्फ son, यानी बेटा आता है और boy, यानी लड़का नहीं आता है boy के लिए word है le garçon यहांपर आप C में सदिये देख रहे हूंगे मैं आपको प्रदे को बता है कि C के अंदर हम उल्टे टर जैसा छोटा करेक्टर लगाते हैं इसको सदिये कहा जाता है और वो हमेशा सब की sound देता है generally सदिये किबल तभी आता है actually English पे भी हम कभी अगर किसी बेटर को बुलाते हैं तो boy करके ही address किया रहता है long अगर L को हटाएं तो om means man इसमें लेखेगा man आदमी का word है पर husband का word om नहीं होता पीज़र लेखते हैं जबकि la femme la femme means woman याने की औरत महिला और wife याने की बीवी दोलों के लिए common word है husband के लिए specifically अलग से word है le marie le marie means husband la femme elle हटाएं तो enfant means child बच्चा lami means friend friend who is a boy वो friend जो आपका आदमी है या की जरूरी की boyfriend या girlfriend के आमें आपा बात करें simply la femme means friend who is a boy or who is a man तबकि मीचे वाला word इसको भी हम la femme pronounce करेंगे it's with an e e साथ में आ रहा है और इसका मतलब भी friend who is a girl कोई भी दोस्ट जो लड़की हो la kamahad la kamahad means classmate le petit ami यह गौर से लेखेंगे यह वर है petit यह वर है ami पर liaison CV combination com liaison होते थे उसकी वज़े से petit plus ami मिलके साथ में रखने से petit ami that means boyfriend boyfriend, friend से फुरा सा अलग होता है आपके जाबाए close होता यह से girlfriend के लिए la petite ami fast बुले के लिए petite ami और la petite ami almost same as sound करेंए article le और la को छोड़के la petite ami means girlfriend l'homme épousee l'homme épousee means married man विभाई पुर्ष la femme épousee married woman यह विभाई ता को lady जसकी marriage हो चुकी हो le fiancé le fiancé means mangetar जो की आदमी है धान सबढ़ेंगे हमने यहां पर एक e oxo-teamu के साथ पर रखा जबकि feminine general के दर एक extra e लगाया है पर जैसे आपको पहले भी ध्यान होगा कि double e आने पर भी french sound एक ही ही रहती है क्यों? क्योंकि हम second last e पर oxo-teamu लगा रहे है और यहां पर भी आप देखें गोर से last का e silent है यानि की बहन lefraich lefraich means brother यानि की भाई lepech means father lamech lamech means mother sister समुद्र का word भी हमने lamech किया है तो fathead की mother जो होती है वो प्यार का सागर होती है और सागर माने समुद्र तो lamech स्पैलिंग का थोड़ा फ़रकाएगा आपर सिर्फ में को m-e-a-r बोलेगे जबकि आपर m-e-a-k-s-o-g-ra-a-e lamech means mother lepech एक interesting word है जो parents जानि माता-पिता और relatives जानि की आपके सरी संबंदियों के लिए यूजरी एक साथ काम में लिया जा सकता है le grand-père means grandfather English की तरह से जैसे specifically dada और nana का word हम अभे महीं कर रहें जबकि दादा जी और नादा जी दोरों को निकेट कर सकता है जबकि दादी और नानी के लिए common word la grand-mère la grand-mère means grandmother le grand-fraire word हम ने भी किया भाई के लिए le grand-fraire means le petit-fraire means छोटा भाई So friends relationships के words को ठंग से आप करेंगा हम आगी दापर के जब center structures करेंगे तो किसी भी relationship को बताने के अंदर यह वर्ड दाक्री बहुत बहुत हल्फूर रहेंगे यहीं friends सीखते रहें मेरे यानिक प्रियांशु शर्मा के साथ www.mybhasa.com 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 www.mybhasa.com